हेलो फ्रेंट्स, वेल्कम बैक तो दे प्रिटी पेंट आर्ट्स, मैं हूँ आपका नम्रत बावू जैसे मैं हमेशों से कहते आया हूँ, पेंटिंग ना सिर्फ रंगों से बरी कैन्वस है, आर्टिस्ट का और समाज का फीलिंग से भावनों से जुड़ी यादों से बरी हजारों कहानी हैं, जिससे सिर्फ आर्टिस्ट और वेवर समझ पाते हैं, और बाकी दुनिया को तो यह सिर्फ कैन्वस होता है, और कुछ नहीं ऐसे ही एक बावनों से बरी पेंटिंग और उससे जुड़ी कहानी मैं आपको बताने वाला हूँ, इस फीडियो को एंड तक जरूर देखिए, अगर आप अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर कीजिए, पेंटिंग और स्टोरी आपको कैसे लगा कमेंट सेक्शन में बताना मत बूली, चलिए शुरू करते हैं, यह पेंटिंग मैंने लॉकडॉन में बनाया था, पर कहानी उससे पहले ही शुरू हुआ था, एक कपल अपना आने वाले बच्चे के इंतजार में, अपना शादी का कुछ सूरत पलों को याद करते करते, हस् सब्रेवरी 2020 में अपना चुटी पे आने वाला अपना चुटी पे खाम करके बच्चे का फर्स बर्डे पे आने का प्लानी बनाया था, पर मार्च में शुरू हुए कोरोनो लॉक्डाउन उसका पूरा प्लानिंग उल्टा किया था, एक बाप का अपना बच्ची का बर्ड और ये पेंटिंग मेरा फैमिली, मेरा हस्बेंड सभी को सर्प्राइज होना चाहिए और मेरा बच्ची का फर्स बर्डे पे मैं गिफ्ट करना चाहता हूँ, एक साल होने वाला था, लेकिन एक भी फैमिली फोटो लेने का नसीब नहीं हो आता, हाँ, फोटोशॉप से फैम अब क्या कहते हो, जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए, उन बावनों को इंतजार का समय को यादकार बनाने के लिए पेंटिंग से अच्छी प्लान और क्या हो सता है दोस्कों, येस, when I have received so many images, it was really hard to select the right images for the right composition, क्योंकि वो सारे images, selfie step, and I have selected these three images for the composition and started sketching on the canvas using graphite pencils, which was really a tough job, created the right composition and then started painting using acrylic paints, it took many days to complete the painting, but I have kept my promise by delivering the painting on time, the delivery of the painting is also a kind of good memory for me, because I have delivered and revealed the painting in the middle of the of the Udukri Express bus stand, and there people surrounded me to see the painting and appreciated my artwork and that was so beautiful and amazing moment, client loved the painting, I really hope that I came out with the best result on the canvas, at the end let all of us wish, baap beti ek dusre se jaldi mile aur kush rahe, before closing this video, I would like to thank you so much for watching, aap logon ko ye painting kaise laga, comment section mein zarur bata yye, aur is video ko like kije, friends and family, friends and family ka se share kye jye, aur channel ko subscribe kye jye, agla video me phir milenge, tb tk take care, bye bye